कि नमस्ते दर्शको कैसे आप सम मैं आशा करता हूँ कि आप सब बढ़ियाओंगे दर्शको आज हमारे यूट्यूब चैनल में हम यहाँ पर एक प्राचिन शास्त्रों के गहन ग्यान का पता लगाने वाले हैं आज हम भागवत गिता के अंतिम अध्याई में गोता लगाने वाले हैं जिसे मोक्ष सन्यास योग के रूप में जाना जाता है यद्याय भगवान कुरुष्ण और राजकुमार अर्जून के बीच में पवित्र समवाद को समाप्त करता है जिसमें जीवन के उद्देश्य का सार और मुक्ती का मार्ग शामिल है दोस्तों आईए इस अध्याय में निहित गहन शिक्षाओं को जाने अध्याय का हम लोग एक बार अगर अवलोकन करें तो मोक्ष सन्यास योग जिसे त्याग और मुक्ती का योग भी कहा जाता है भगवत गीता का अठारवा और अंतिम अध्याय है इसे इसमें अठत्तर अठत्तर स्लोग शामिल है और गीता की शिक्षाओं की परिणती के रूप में ये कार्य करता है तो आईए हम भगवत गीता के अंतिम अध्याय के पांच उपदेशों के उपदेशों को जानें पहला है त्याग इस अध्याय में भगवान कुरुष्टनव त्याग के महत्व पर जोर देते हैं किसी के करतवयों या जिम्मेदारियों को छोड़ने के समदर्ब में नहीं बलकि एक अलग मानसिक्ता पैदा करने में वे अर्जून को फल की चिंता किये बिना नीश्वार्थ भाव से अपने करतवयों का पालन करने के लिए प्रोचसाहित करते हैं त्याग का अर्थ संसार को त्यागना नहीं है बलकि अहंकार से प्रेरिद इच्छाओ और अपेक्षाओ को छोड़ना है जो हमें बानते हैं दूसरा है मुक्ती के मार्ग बगवान कुरुष्णा मुक्ती के तीन मार्ग बताते हैं कर्मयोग निश्वार्थ कर्म का मार्ग भक्ती योग भक्ती का मार्ग और ग्यान योग ग्यान का मार्ग वह अर्जून को सला देते हैं कि वह रास्ता चुने जो उनकी प्रकुरुति और सुझाओं के साथ प्रतिज्वनित हैं यह स्विकार्थ करते हुए कि सभी रास्ते परमसत्य की और ले जाते हैं तीसरा है सच्चे त्यागियों के लक्षण कुरुष्ण सच्चे त्यागियों के गुड़ों का वर्णन करते हैं जिन्होंने आत्म साक्षातकर प्राप्त कर लिया है उनका दिमाग संतुलित होता है अहंकार से मुक्त होता है समता की भावना रखते है प्रशन सा या आलोजना से अप्रभावित रहते हैं दोस्तों और अपने भीतर संतोष पाते है चोता है आस्ता का महत्व आध्यात्मिक यात्रा में विश्वास एक महत्वपुन भूमी का निबाता है दोस्तों भगवान कृष्णा चुने हुए मार्ग में शास्त्रों में और परमात्मा में अटूथ विश्वास रखने के महत्वपर जोर देते हैं यह विश्वास है कि जो सादकों को चुनोतियों और शंकावं के माध्यम से उनका मार्गदर्शन करते हुए उन्हें बनाए रखता है और मजबूत करता है पाजवा और अंतिम अंतिम मार्गदर्शन और निश्कर्म समापन के चंद में भगवान कृष्ण भगवाद किता की शिक्षाओं को समझने और अभ्याज करने के महत्वक को दोहराते हैं वे अर्जून को याद दिलाते हैं कि इश्वरिय इच्छा के प्रती समर्पन और धर्मिक्ता का जीवन जीने से व्यक्ति मुक्ति और शास्वत शांती प्राप्त कर सकता है दोस्तों आईए अब इसका निश्कर्ष देखें दोस्तों भगवत गिता का अंतिम अध्याय संपूर्ण शास्त्र की मूल शिक्षाओं को समाहित करता है यह त्याग के सार मुगति के विभिन मार्गों सच्चे त्यागियों के गुणों, आस्ता के महत्व और आत्मा साक्षातकार के अंतिम लक्ष पर जोर देता है यहाँ अध्याय आध्यात्मिक विकास और ग्यान की तलाश करने वाले विक्तियों के लिए एक मार्ग दर्शन प्रकाश के रूप में कार्य करते हैं दोस्तों तो दोस्तों ये थी कुछ सिक्षाय जो समझाई गई है स्रीमत भागवत गिता के अंतिम अध्याय में अज हमारे साथ इस अंतिम अध्याय भागवत गिता के अंतिम अध्याय में जुड़ने के लिए धन्यवाद क्योंकि हमने भगवत गिता के गहन ग्यान की खोज की अगर आपको ये वीडियो आनंद दायक लगा तो अधिक अध्यमिक सामगरी के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सस्क्राइब करना ना भूले दोस्तों आप आत्म खोज की अपनी यात्रा पर शांती और उद्यश्य पा सकते हैं हर्यों, धन्यवाद आपका अपना विजय जक्ता